Hello friends, welcome to my channel Examtayari. आज के हमारे वीडियो का विषय है व्याकरण की शिक्षण विधियां। हम लोग इस वीडियो में व्याकरण की शिक्षण विधियों का को डिस्कस करेंगे कि कौन सी विधियां हैं जिनको हम व्याकरण को पढ़ाने के लिए टीचर जो है वो यूज़ करता है। सबसे पहले है निगमन विधि। निगमन विधि व्याकरण शिक्षण की प्राचीनतम विधि है। ये जो विधि है वो सबसे प्राचीन विधि है व्याकरण शिक्षण की, क्योंकि पुराने जो ऋषि मुनि थे जब से शिक्षा दी जाती थी तो वो इस विधि के द्वारा ही बच्चों को शिक्षा देते थे। कैसे? इस विधि में विद्यार्थी को सर्वप्रथम व्याकरण के नियम कंठस्थ अथवा याद कराए जाते हैं, उसके बाद उदाहरण देकर उनका व्यवहारिक प्रयोग करना सिखाया जाता है। यानी ये विधि जो है वो नियम से उदाहरण की तरफ चलते हैं। आप ऐसे याद कर सकते हैं, निगमन, निगमन नियम, तो नियम से उदाहरण की तरफ चलते हैं। कैसे कि टीचर जो होता है वो बच्चों को पहले सारे जो नियम हैं, जो भी वो व्याकरण बता रहा है, जैसे सर्वनाम क्या होता है, सर्वनाम की क्या डेफिनेशन है, संज्ञा की क्या डेफिनेशन है, तो वो सब कुछ वो पहले बता देते हैं, नियम को पूरा बता देते हैं, उसके बाद वो उदाहरण की ओर ले जाते हैं। यानी फिर उनके सामने उदाहरण प्रस्तुत किए जाते हैं संज्ञा के या सर्वनाम के, तो उन देकर व्यवहारिक प्रयोग करना सिखाया जाता है। यानी कि फिर उदाहरण देके हम उनको व्यवहारिक प्रयोग करना सिखाते हैं, जो भी हमने नियम बताया है उसका। बच्चे नियम को आत्मसात करके तेजी से सीख लेता है। मतलब ऐसा माना जाता है जो कि निगमन विधि को फॉलो करते हैं या उनको आ, मानते हैं, उनका मानना यह है कि बच्चे क्या होते हैं कि अगर हम बच्चों को नियम रटा दें या याद करा दें तो बच्चे उससे तेज़ी से सीखते हैं और तेज़ी से किसी भी चीज़ को कर लेते हैं। यह विधि सामान्य से विशिष्ट की ओर चलती है। ये क्यों हमने इनमें नियम बता दिया जो सामान्य, फिर हम उदाहरण की ओर गए जो विशिष्ट होते हैं। तो इस विधि में क्या होता है, इस विधि यह प्रणाली के दो रूप हैं। इस प्रणाली के दो रूप यानी इस विधि के दो रूप होते हैं। तो देखिए, एक <clears throat> थोड़ा सा ड्रॉबैक इस विधि का ये होता है कि हम इसमें बच्चों को नियम कंठस्थ कराते हैं, यानी रटने पे बल दिया जाता है, तो ये विधि उतनी अच्छी विधि नहीं है। अब ये है क्योंकि ये प्राचीन विधि है, बहुत पहले से चली आ रही है, इसलिए आज भी इस विधि को लोग जो है वो प्रयोग करते हैं, क्योंकि ये थोड़ा सा आसान होता है इस विधि से पढ़ाना। अब क्या है कि इस विधि में दो रूप होते हैं, कौन-कौन से? एक सूत्र प्रणाली होती है या सूत्र विधि कह सकते हैं, और एक है पुस्तक विधि। दो तरह से हम इस विधि का प्रयोग कर सकते हैं व्याकरण को पढ़ाने के लिए। सूत्र प्रणाली क्या है, इसमें अध्यापक छात्रों को व्याकरण संबंधी कुछ सूत्र बता देते हैं और शिक्षार्थी उन्हें समझे बिना ही कंठस्थ कर लेते हैं।
तो क्या है कि बच्चों को हम सूत्र बता दिए, हमने एक टीचर है उसने व्याकरण के सारे सूत्र बता दिए और बच्चों को बोल दिया कि रट लो, याद कर लो, भले उनको समझ में आया या नहीं आया। फिर हम उदाहरण दे देते हैं, उनको बोलते हैं भाई हमने ये नियम बताया था उसको उसके अकॉर्डिंग करो। तो यहाँ पे रटने पे जोर दिया जाता है इस विधि में। सेकंड क्या है कि पुस्तक विधि इसी का पार्ट है। या तो हम उन्हें सूत्र रटा देते, नियम बता देते, या क्या करते हैं कि इस विधि में नियमों का ज्ञान कराने हेतु छात्रों को व्याकरण की पुस्तक दे दी जाती है, छात्र उनमें से नियमों को याद कर लेते हैं। यानी या तो टीचर खुद सूत्र बता देता है, लिखा देता है और याद करने के लिए बोल देता है, या तो वो पुस्तक दे देता है जिसमें सूत्र लिखे हुए होते हैं और बच्चे उसमें से सूत्र को याद कर लेते हैं और फिर आगे के जो एक्सरसाइज होती है उसको वो करते हैं। तो ये थी हमारी निगमन विधि। दूसरी है हमारी आगमन विधि। आगमन विधि में हम पहले बच्चों को उदाहरण देते हैं, फिर उदाहरण की सहायता से व्याकरण के सामान्य सिद्धांतों तक पहुंचते हैं। देखिए, आगमन विधि जो है वो निगमन विधि के अपोजिट है। जैसे हम निगमन विधि में पहले नियम बताते हैं, फिर नियम से हम उदाहरण की तरफ जाते हैं, वैसे आगमन विधि में हम पहले उदाहरण बताते हैं, फिर उदाहरण की सहायता से हम नियम को खोजते हैं। तो आगमन से आप उदाहरण से याद कर सकते हैं कि उदाहरण से इसमें नियम की तरफ चला जाता है। कैसे कैसे मतलब कि हम उदाहरणों की सहायता से नियम को खोजते हैं। व्याकरण के सामान्य सॉरी आगमन विधि में चार पदों का अनुसरण करके छात्र व्याकरण के नियम व उपनियम को सीखते हैं। तो इसमें चार पद होते हैं, चार स्टेप्स होते हैं जिनकी सहायता से हम उदाहरण पे फोकस डालते हैं, उदाहरण का निरीक्षण करते हैं। देखिए उसमें क्या-क्या पद होते हैं जिससे हम एक उदाहरण की सहायता से हम नियम खोजते हैं। सबसे पहले क्या है, टीचर बहुत सारे उदाहरण देता है, जो भी नियम वो सिखाना चाहता है उसके बहुत सारे उदाहरण देता है। फिर बच्चे उन उदाहरणों का निरीक्षण करते हैं, निरीक्षण करके के बाद वो सामान्यीकरण करते हैं, यानी जो भी उन्होंने निरीक्षण करके पाया है उसको उसको वो सिंप्लीफाई करते हैं कि अच्छा इसमें ये ये रूल था, और एक रूल बना लेते हैं। एक तरीके से आप कह सकते हैं सामान्यीकरण यानी नियम का निर्माण कर लेते हैं और फिर उसका परीक्षण करते हैं कि हमने जो नियम निर्माण किया वो बिल्कुल सही है कि नहीं, टीचर ने जो उदाहरण बताया वो उसके अकॉर्डिंग है कि नहीं, यानी टेस्ट करते हैं। तो इसमें ये चार स्टेप होते हैं, उदाहरण, निरीक्षण, सामान्यीकरण, परीक्षण। आइए एक एक करके इनको समझते हैं। उदाहरण, सर्वप्रथम बच्चों के सामने एक ही प्रकार के कई उदाहरण प्रस्तुत किए जाते हैं, यानी बहुत सारे हम उदाहरण रखते हैं बच्चों के सामने। जैसे कि अगर हम संस्कृत में हम टेंस सिखा रहे हैं तो हम क्या करेंगे, जो भी हम काल के बारे में सिखा रहे हैं, जिस भी टेंस के बारे में सिखा रहे हैं, हम उसके बहुत सारे एग्जाम्पल बच्चे के सामने रख देंगे। फिर सेकंड स्टेप आता है निरीक्षण।
सेकंड है निरीक्षण। निरीक्षण में क्या होता है कि छात्र इन उदाहरणों को देखते हैं, इनका निरीक्षण एवं विश्लेषण करते हैं और इनमें जो समानता होती है उसका पता लगाते हैं। यानी जो टीचर ने उदाहरण दिए है ना, उस टेंस के जो बहुत सारे उदाहरण दिए उसको वो उनका निरीक्षण करते हैं कि ऑब्जर्व करते हैं कि इसमें क्या सिमिलैरिटीज़ है, क्या क्या चीज़ें समानता हैं, और उसके बाद उन सब सिमिलैरिटीज़ का पता लगाते हैं, उनके हिसाब से फिर वो सामान्यीकरण करते हैं। थर्ड आता है सामान्यीकरण। इस सामान्यता की को वे नियम का रूप दे देते हैं, यानी कि जो भी उन्होंने समानता देखी उन सारे उदाहरण में, तो उन समानताओं के हिसाब से वो नियम का निर्माण कर देते हैं और नियम बना देते हैं। यानी नियम बनाना ही, नियम को खोज लेना ही सामान्यीकरण होता है। फोर्थ स्टेप आता है परीक्षण। निकाले गए नियमों की सत्यता हेतु तो उनका परीक्षण किया जाता है। अब जो उन्होंने नियम बनाया है उसको वो चेक करते हैं कि क्या वो सही है, जो टीचर ने उदाहरण दिए थे वो उसके हिसाब से हैं, उन पे वो नियम लागू हो रहा है कि नहीं, तो वो इसका टेस्ट करते हैं। तो इस तरह से बच्चा जो होता है वो उदाहरणों की सहायता से नियम का निर्माण कर लेता है। यह विधि विशिष्ट से सामान्य की ओर चलती, क्योंकि इसमें हम उदाहरण से नियम की ओर चलते हैं। यह रुचिकर विधि है क्योंकि इसमें छात्रों को स्वयं करके सीखने का अवसर मिलता है। देखिए ये विधि क्या है, बहुत इंटरेस्टिंग होती है क्योंकि बच्चा इसमें एक एक्टिव रहता है हमेशा और आ, उसको बहुत इंटरेस्ट रहता है चीज़ों को पता करना, जानना, देखना, बहुत सारा काम करना होता है उसे, इसलिए ये बहुत इंटरेस्टिंग रुचिकर विधि है। छात्र जो है स्वयं करके सीखने का अवसर मिलता है इसमें छात्र को। तो ये तो बहुत अच्छा सिद्धांत है कि स्वयं करके सीखने वाले सिद्धांत को फॉलो करती है। इस प्रकार सीखा हुआ ज्ञान स्थायी होता है क्योंकि बच्चा खुद से काम कर रहा है, खुद से नियम को खोज रहा है, इसलिए जो वो भी सीखता है वो ज्ञान जो होता है वो स्थायी होता है। इस विधि में कुछ शिक्षण सूत्रों, ज्ञात से अज्ञात, मूर्त से अमूर्त आदि का पालन किया जाता है। यानी इसमें कुछ शिक्षण सिद्धांत है, शिक्षण सूत्र हैं, उनको फॉलो किया जाता है, जैसे ज्ञात से अज्ञात, मूर्त से अमूर्त करके सीखना, इन सारे को। और ये विधि क्या है, यह उच्च प्राथमिक स्तर के लिए अच्छी विधि, यानी बड़ी क्लासेस के लिए बहुत अच्छी विधि है, क्योंकि छोटे बच्चे तो इस तरह का नहीं कर पाएंगे कि खुद से उदाहरणों से नियमों को संश्लेषण कर पाएँ। तो ये छोटी क्लास के लिए नहीं, लेकिन बड़ी क्लास के लिए बहुत अच्छी विधि है। थर्ड हमारा है खेल विधि। इस विधि में शिक्षक विद्यार्थियों को व्याकरण के नियमों से अवगत कराने के लिए किसी खेल का चयन करके पाठ को सिखाते हैं। यानी नाम ही है इसका खेल विधि, यानी इसमें टीचर जो व्याकरण सिखाते हैं वो खेल खेल के द्वारा किसी भी आ, तरह से वो खेल, कोई भी गेम चूज़ कर सकता है, जैसा उन्हें पढ़ाना, जो उन्हें व्याकरण में चीज़ सिखानी, उसके हिसाब से वो खेल को चुनाव कर लेंगे और उसे उससे फिर बच्चों को सिखाएंगे। ये विधि बहुत रुचिकर विधि है। खेल खेल के सीखना किसको अच्छा नहीं लगता, तो ये विधि कैसी है, रुचिकर विधि है। छात्रों को व्याकरण को सीखने में किसी प्रकार की नीरसता का एहसास नहीं होता है, क्योंकि बिल्कुल भी बोर नहीं होते बच्चे, क्योंकि खेल खेल में उनको सिखाया जा रहा है, उन्हें पता भी नहीं चलता कि वो कुछ पढ़ रहे हैं, वो खेल खेल में चीज़ों को सीख भी जाते हैं। छात्र खेल खेल में व्याकरण के नियमों को सहजता से सीख लेते हैं, आसानी से सीख लेते हैं और इंटरेस्ट के साथ सीख लेते हैं। फोर्थ मेथड है हमारा प्रत्यक्ष विधि। प्रत्यक्ष विधि इंग्लिश में से डायरेक्ट मेथड भी कहते हैं। यह विधि बिना व्याकरण नियमों का ज्ञान कराए भाषा के शुद्ध रूप का अनुकरण करने का अवसर प्रदान करती है। देखिए नाम ही है इसका डायरेक्ट सॉरी प्रत्यक्ष विधि, यानी इसमें प्रत्यक्ष रूप से आ, हम बच्चों को सिखाने, मतलब ऐसा नहीं होता है कि हम नियम बताएंगे पहले फिर बच्चों को बोलेंगे नियम रटो याद करो, नहीं, हम डायरेक्टली प्रत्यक्ष रूप से व्याकरण सिखाने पे जोर देते हैं। डायरेक्ट हम बच्चों को व्याकरण सिखाने लगते हैं, व्याकरण <clears throat> जो भी भाषा हम सिखा रहे हैं उसके शुद्ध रूप का अनुकरण करना सिखाते हैं। जैसे हमें हिंदी सिखा रहे हैं बच्चे को, है ना, ये हिंदी के लिए है, तो क्या पता उस बच्चे की मातृभाषा कुछ और हो, तो हम ऐसा नहीं होता कि पहले उसको अनुवाद करना सिखाएंगे या नियम बताएंगे, नहीं, हम उनको डायरेक्ट हिंदी बोलना सिखाएंगे, हिंदी में ही पढ़ना सिखाएंगे, जो भी हम चीज़ टॉपिक सिखा रहे हैं डायरेक्ट हिंदी में सिखाते हैं। तो ये विधि क्या होती है, प्राथमिक स्तर के लिए उपयुक्त विधि है, छोटी कक्षा के लिए अच्छी है, लेकिन क्योंकि बड़ी कक्षा में आप जानते हैं कि कोई भी लैंग्वेज जो होती है वो काफ़ी उच्च स्तर की हो जाती है, हाई लेवल की हो जाती है, तो वहाँ पे हम डायरेक्टली बच्चों को उसी लैंग्वेज में सिखाएंगे, डायरेक्ट बिना नियम बताए सिखाएंगे तो बच्चों को थोड़ी सी प्रॉब्लम आती है। तो ये छोटे बच्चों के लिए अच्छी विधि है। इस विधि में मातृभाषा को माध्यम बनाए बिना छात्रों को व्याकरण सिखाया जाता है, यानी कि मातृभाषा का यूज़ नहीं किया जाता है और हम व्याकरण के नियम उन्हें सिखाते हैं। फिफ्थ है हमारा समवाय विधि। समवाय विधि क्या है? इस विधि के प्रतिपादकों का मत है कि व्याकरण की शिक्षा स्वतंत्र रूप से न देकर विद्यार्थियों को साहित्य के प्रतिष्ठित विद्वानों की रचनाएं पढ़ाई जाएं। यानी जो इस विधि को फॉलो करते हैं या इसके सपोर्ट में हैं, उनका मानना है कि हमें बच्चों को स्वतंत्र रूप से नियम, व्याकरण के नियम नहीं बताने चाहिए, बल्कि हमें बच्चों को साहित्य देना चाहिए, साहित्य साहित्यिक रचनाएं पढ़ने के लिए देनी चाहिए और वो पढ़ के खुद से सीखें उस व्याकरण को। इसके अंतर्गत मौखिक एवं लिखित कार्य कराते समय, गद्य की पुस्तक पढ़ाते समय, रचना कार्य कराते समय व्याकरण के नियमों का ज्ञान कराया जाता है। यानी कि हम डायरेक्टली सिर्फ व्याकरण के नियम पढ़ा पढ़ा के नहीं सिखाते हैं, बल्कि जब हम कुछ भी पढ़ा रहे हैं, जैसे हम गद्य पढ़ा रहे हैं या पद्य पढ़ा रहे हैं या रचना करा रहे हैं, वाक्य बनाना सिखा रहे हैं या मौखिक लिखित कार्य करा रहे हैं, उस समय हम व्याकरण उनको जो भी लाइन आएगा उसको समझाने में हम व्याकरण को भी समझा देंगे, व्याकरण के नियम को भी समझा देंगे, यानी अलग से व्याकरण के नियम नहीं समझाए जाते हैं। ये विधि मनोवैज्ञानिक विधि है। यह विधि उच्च कक्षाओं के लिए उचित विधि है। और ये कैसी विधि है? ये एक मनोवैज्ञानिक विधि और बड़ी क्लासेस के लिए अच्छी विधि है। नेक्स्ट है हमारी विश्लेषणात्मक विधि। विश्लेषणात्मक विधि क्या है? ये बहुत इंपॉर्टेंट विधि है। इस विधि में शिक्षक आगमन विधि की तरह विद्यार्थी को व्याकरण पढ़ाते हुए पहले उदाहरण देते हैं, फिर उन पर विचार विमर्श करके छात्रों से नियम निकलवाए जाते हैं। यानी जैसे हम आगमन विधि में कर रहे थे, बच्चों को हम उदाहरण दे रहे थे, फिर बच्चे नियम बना रहे थे, उसी तरह इसमें भी बच्चों को उदाहरण दिया जाता है। फिर क्या करते हैं, बच्चे विश्लेषण करते हैं, यानी एनालिसिस करते हैं। जो भी हमने उदाहरण दिया उसको छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ा जाता है, छोटे-छोटे भागों में, और हर एक भाग का विश्लेषण किया जाता है, एनालिसिस की जाती है, उसके हिसाब से फिर वो नियम का निर्माण करते हैं। इस विधि द्वारा छात्रों को व्याकरण के नियमों को जानने के प्रति रुचि उत्पन्न होने के कारण इसे व्याकरण की सर्वोत्तम विधि मानी जाती है, क्योंकि इस विधि में बच्चे क्या होते हैं, व्याकरण के नियम जानने के लिए काफ़ी कार्य करते हैं और उत-, रुचि उत्पन्न रहती है, उनके अंदर रुचि रहती है कि हाँ भाई ये उदाहरण में कौन सा नियम है, कैसे ये उदाहरण है, जो भी सेंटेंस बना है वो कैसे बना है। तो बच्चे को ये काफ़ी रुचिकर विधि लगती है, बच-, बच्चे काफ़ी एक्टिव रहते हैं, इसलिए ये जो है व्याकरण सिखाने की सर्वोत्तम विधि मानी जाती है और ये भी एक मनोवैज्ञानिक विधि है। तो ये थी हमारी व्याकरण शिक्षण की विधियाँ। उसके बाद है हमारा कि व्याकरण शिक्षण को रुचिकर बनाने के उपाय। यानी आप व्याकरण, आप देखा होगा कि जब आपको व्याकरण पढ़ाया जाता था तो आप काफ़ी बोर हो जाते थे, है ना। तो हम किस तरह से व्याकरण शिक्षण को रुचिकर बना सकते हैं, उसके क्या उपाय हैं। फर्स्ट है व्याकरण की पाठ्यचर्या छात्रों के स्तर के अनुसार बनाई जाए। प्रारंभिक कक्षाओं में बच्चों को व्याकरण की व्यवहारिक शिक्षा दी जाए। यानी कि अ, हम जब व्याकरण सिखा रहे हैं बच्चों को तो जो भी हमने उसके लिए पाठ निर्माण किया है, ठीक है, जो भी हमने टेक्स्ट बनाया है, हम उस बच्चे के स्तर के हिसाब से पढ़ाएं, है ना। छोटे बच्चों को हम बेसिक चीज़ें सिखाएं, जैसे प्राथमिक कक्षाओं में हम व्यवहारिक शिक्षा हमें दी जानी चाहिए। फिर धीरे-धीरे हमें कठिनाई की ओर बढ़ना चाहिए, यानी कि हमें छोटे बच्चों या जो भी बच्चा जिस स्तर का बच्चा उस स्तर के हिसाब से हमें पढ़ाना चाहिए, ताकि उसे समझ में आए, समझने में किसी तरह का वो कठिनाई को फेस ना करे। सेकंड है हमारा व्याकरण शिक्षण को दृश्य श्रव्य व शिक्षक सहायक सामग्री के प्रयोग से रोचक बनाया जाए। यानी अगर हम व्याकरण शिक्षण में दृश्य श्रव्य और शिक्षक सहायक सामग्री को प्रयोग करेंगे, यानी तो बच्चे को ना पढ़ना इंटरेस्टिंग लगेगा, क्योंकि उसमें क्या होगा, इसकी सारी इंद्रियाँ काम करेंगी। और जब हम ज़्यादा से ज़्यादा इंद्रियों का प्रयोग करते हुए किसी चीज़ को सीखते हैं तो बच्चे जल्दी सीखते भी हैं और वो स्टेबल भी रहता है, स्थिर भी रहता है दिमाग में, और आसानी से उनका इंटरेस्ट भी बना रहता है उसको सीखने में। तो हमें दृश्य श्रव्य सामग्री, शिक्षक सहायक सामग्रियों का प्रयोग करना चाहिए। थर्ड है, छात्रों के अनुसार शिक्षण विधि का प्रयोग किया जाना चाहिए। फिर क्या है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपकी क्लास में अलग-अलग तरह के छात्र होते हैं, तो अगर हम एक ही मेथड से पढ़ाते रहेंगे तो कुछ बच्चों को समझ में आएगा, कुछ को नहीं आएगा। तो हमें क्या करना है, हमें छात्रों के अनुसार शिक्षण विधि का प्रयोग करना चाहिए। बच्चों के स्तर के हिसाब से भी हमें शिक्षण विधि का प्रयोग करना चाहिए। छोटे बच्चों के लिए हमें आसान शिक्षण विधियों का प्रयोग करना चाहिए जिससे बच्चे सीख जाएं। जैसे आपने देखा होगा कि हर शिक्षण विधि जो होती है वो छोटे स्तर के लिए नहीं होती है या बड़े स्तर के लिए नहीं होती, तो हमें उसी हिसाब से शिक्षण विधि का चुनाव करना चाहिए। फोर्थ है, छात्रों को नियम व परिभाषाएं कंठस्थ कराने की अपेक्षा व्याकरण का व्यवहारिक ज्ञान प्रदान किया जाए। यानी हमें परिभाषाएं या नियम रटाने नहीं चाहिए, बल्कि हमें उनसे उनका व्यवहारिक ज्ञान देना चाहिए। व्यवहारिक ज्ञान क्या होता है कि हम बच्चों से बुलवाएं, उनको बोलें कि आप इन चीज़ों को बोलें उसी भाषा में हम जो चीज़ सिखा रहे हैं। जैसे हाँ, अगर हम हिंदी में बच्चों को लोकोक्तियाँ सिखा रहे हैं या मुहावरे सिखा रहे हैं तो हम उनको बोलें कि आप इनका प्रयोग करें। व्यवहार में जब आप उन चीज़ों को लाएंगे तो आपको वो चीज़ें याद रहेंगी और मतलब हमेशा याद रखेंगे, आप भूलेंगे नहीं। तो व्यवहारिक ज्ञान प्रदान करने की कोशिश करें, व्यवहारिक ज्ञान के द्वारा हम शिक्षण, व्याकरण का शिक्षण करें। फिफ्थ है, बच्चों को सिखाए गए नियमों का रोचक प्रकार से अभ्यास कराया जाए, जैसे कि रिक्त स्थान पूर्ति या वाक्य निर्माण या विलोम शब्द या पर्यायवाची। तो क्या है कि हम जब बच्चों को शिक्षण व्याकरण के नियम बता रहे हैं तो हम रोचक तरीके से उनको सिखाएं, बोरिंग ना हो जाए उनके लिए क्लास। कैसे कर सकते हैं, हम बहुत सारी एक्टिविटी करा सकते हैं, जैसे रिक्त स्थान करा पूर्ति करा सकते हैं, वाक्य निर्माण करा सकते हैं, बोलें विलोम शब्द बताओ, चलो हम कुछ शब्द नया बताया बच्चों को तो हम बोलें इसका विलोम शब्द बताओ। तो इस तरह की एक्टिविटी के द्वारा हम बच्चों को सिखाएंगे तो बच्चे जो होंगे वो ईजिली सीखेंगे और बहुत इंटरेस्ट के साथ सीखेंगे और बिल्कुल भी उनको व्याकरण जो है वो बोरिंग नहीं लगेगा। तो इस तरह से हम व्याकरण शिक्षण को रुचिकर बना सकते हैं। तो आज के वीडियो में हमने क्या सीखा, हम आज के वीडियो में हमारा था कि शिक्षण की कौन-कौन सी विधियां हैं और व्याकरण शिक्षण को हम कैसे रुचिकर बना सकते हैं। I hope आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा हो, आपको चीज़ें समझ में आई हो। अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा और तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।